हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 14.1 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे, Factorise the following expression. हमें इनको क्या करना, फैक्टराइज करना। देखो seven x minus forty two, हमें देखना है कि seven x minus forty two किस नंबर से कंप्लीट डिवाइड होगा। अगर इनको फैक्टर करेंगे, अगर मैं सेवन को अगर तोड़ूँ तो क्या टूट सकते हैं, सेवन इंटू एक्स टूटेगा माइनस, ऐसे मुझे फोर्टी टू को तोड़ना है। अगर हम इसको देखेंगे तो सेवन इंटू सिक्स, क्यों हमने सेवन इंटू सिक्स में इसको तोड़ा, क्योंकि यहाँ हमारे पास सेवन आ रखा था। इससे हमें आप कॉमन लेने में आसानी हो जाएगी। अगर सेवन को मैं बाहर ले लूँ, अब भाई सेवन ही है इसमें दोनों में, तो दो दोनों में होगा, उसको हम बाहर ले लेते हैं। सेवन हमने बाहर लिया, यहाँ हमारे पास कितना बचा है, एक्स बचा, माइनस यहाँ कितना बचा, सिक्स बचा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। सेवन हमने बाहर लिया, इट मीन सेवन से हमने दोनों क्या किया, डिवाइड किया, तो एक्स माइनस सिक्स हमारा आंसर आ गया। ठीक है, सेवन एक्स माइनस सिक्स। अब यहाँ देखो सिक्स है, ये ट्वेल्व है। एक चीज़ आप देखो, पहले सिक्स की टेबल सिक्स में भी जाती है और ट्वेल्व में भी जाती है। तो अगर मैं इसको चाहूँ तो इस सीधे सीधे भी लिख सकता, सिक्स को बाहर ले लूँ तो यहाँ पी बचेगा, और यहाँ देखो सिक्स की टेबल ट्वेल्व तक जाती, कितने टाइम जाती, टू टाइम जाती, और ये क्यू यहाँ आ जाएगा, तो ये सीधे सीधे आंसर हो जाएगा हमारा। या आप सिक्स को क्या तोड़ सकते हैं, two into three into P तोड़ सकते हो, माइनस ट्वेल्व को क्या तोड़ सकते हैं, two into two into three into Q तोड़ सकते। अब देखो एक तो हमारे पास ये टू तो टू कॉमन है, यहाँ के दो भी यहाँ है, ये थ्री यहाँ भी यहाँ भी है, तो इंटू थ्री भी ले लेंगे। अब देखो यहाँ हमारे पास सिर्फ पी बच रहा, यहाँ क्या बच रहा, ये टू बच, एक तो ये टू बाहर आ गया तो ये वाला टू बच रहा और ये क्यू बच रहा, तो टू क्यू, तो टू थ्री जा सिक्स, और हमारे पास वही आंसर आ गया हमारा। आप सीधे या ऐसा करो, या आप सिंपली या ऐसा कर दो, सीधे सीधे हमने डायरेक्ट यहाँ पे कर लिया था, हमें पता था सिक्स के टेबल सिक्स में भी जा रही है और ट्वेल्व में भी जा, तो हमने सिक्स बाहर ले लिया। ऐसे देखो सेवन ए स्क्वायर और फोर्टीन, भाई हमें मालूम है सेवन की table seven seven one time जाएगी और यहाँ टू टाइम जाएगी। अगर मैं इसको सेवन से काटूँ तो यहाँ क्या आ जाएगी, वन ए स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ कितना आ जाएगा, टू ए हो जाएगा। अब लेकिन अगर मैं ए भी बाहर ले लूँ, ए से भी कट रहा, तो हमारे क्या, अगर मैं सेवन ए लूँ बाहर तो यहाँ क्या बचेगा, सिर्फ ए बचेगा, क्योंकि वन ए बचेगा, एक तो हमने बाहर ले लिया, प्लस यहाँ टू और ए तो बाहर आ गए, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, तो ऐसे भी आप डायरेक्ट कर सकते हैं। आपको सिंपली देखने कि दोनों नंबर से कौन किससे हमें दोनों नंबर को डिवाइड कर रहे। नेक्स्ट देखो minus sixteen Z plus twenty Z square. अब देखो अगर मैं माइनस सिक्सटीन को तोड़ूं तो क्या टूटेगा भाई, minus four into four into Z टूटेगा, यहाँ प्लस है तो प्लस, ओके, तो प्लस क्या टूटेगा यहाँ पे, four into five, four five Z twenty हो रहा नहीं हो रहा, और जेड को थ्री टाइम मल्टीप्लाई कर लो। ओके, अब देखो यहाँ माइनस फोर, अब यहाँ फोर है, यहाँ तो फोर लेंगे हम, क्योंकि माइनस यहाँ तो माइनस है नहीं, तो हम क्या लेंगे बाहर, फोर लेंगे। तो फोर हमने बाहर ले लिया, तो क्या बच रहा, माइनस फोर, और ये यहाँ जेड भी ले लेंगे बाहर, तो जेड यहाँ आ गया। अब प्लस है तो प्लस, यहाँ देखो फाइव बच रहा तो ये फाइव, एक जेड तो हमने बाहर ले लिया, तो दो जेड बच रहे, तो क्या आ जाएगा, जेड का स्क्वायर हो जाएगा, ये हमारा आंसर हो गया। ऐसे यहाँ देखो twenty L square M square M है plus thirty A L M है। अगर मैं ट्वेंटी और थर्टी में क्या कॉमन आ रहा भाई, टेन कॉमन आ रहा, यहाँ एल स्क्वायर है, यहाँ एल, तो एक एल तो वहाँ ले सकते हैं, यहाँ एम है, यहाँ भी एम है, तो इसको एम को भी ले सकते हैं। तो अंदर क्या बचेगा भाई, टेन की टेबल ट्वेंटी तक बोलो टू, एक एल बाहर है, एक अंदर ही रह जाएगा। ओके, प्लस टेन की टेबल थर्टी तक बोलो कितना बच आएगा, थ्री। ओके, और यहाँ क्या बचेगा, ए, ए हमारा यहाँ आ जाएगा। ओके, ऐसे यहाँ देखो five x square y minus fifteen x y, पहले तो हम देख रहे हैं फाइव की टेबल फाइव में भी जाएगी, इसमें भी जाएगी, तो हम फाइव को बाहर ले सकते हैं भाई। यहाँ एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स, तो एक एक्स हम बाहर ले सकते हैं। यहाँ वाई स्क्वायर है, यहाँ, यहाँ वाई है, यहाँ वाई स्क्वायर, तो एक वाई को। अब यहाँ क्या होता है भाई, फाइव बाहर आ गए, वाई बाहर आ गए, एक्स दो थे, एक बाहर आ गए, तो एक तो अंदर रह गए। फाइव की टेबल फिफ्टीन तक बोलो थ्री बचेगा, एक्स बाहर आ गया, वाई एक बाहर है, एक अंदर रह गए, तो ये हमारा आंसर हो गया। ओके, अब यहाँ भी देखो टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, भाई सिंपली देखेंगे टेन की टेबल, टेन की टेबल में फाइव की टेबल जाती है, ये भी फाइव से कट रही है, ये फाइव, तो हमने पहले फाइव ले लिया। यहाँ ए स्क्वायर है, यहाँ नहीं है ए, यहाँ नहीं, तो ए फाइव भी बाहर आएगा भाई, क्योंकि ए यहाँ तो यहाँ तीनों में ए नहीं है, ना बी तीनों में, ना सी तीनों में, हमें देखना जो तीनों में हो, तो फाइव। यहाँ क्या होता है, टू ए स्क्वायर बच्चा माइनस थ्री बी स्क्वायर और प्लस फोर सी स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो गया। देखो minus four square plus four A B minus four. अब सबसे पहले हम देखेंगे हमारा क्या है, इसमें फोर कॉमन है, तो हम फोर कॉमन ले लेंगे भाई। यहाँ ए है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए, तो एक ए भी बाहर ले लेंगे। अब हमारे पे बचा माइनस ए बच रहा है, क्योंकि दो ए था, एक तो बाहर आ गया, ये प्लस है, प्लस ए बाहर आ गया, क्या बचा, बी बचा, ठीक है। फोर ए बाहर आ गया, यहाँ क्या बचेगा, सी बचेगा। ओके, आप इससे इसको मल्टीप्लाई करो तो सेम आ जाएगा। ऐसे यहाँ देखो, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो एक एक्स तो हम बाहर ले सकते हैं क्योंकि तीनों जगह एक्स है। यहाँ वाई, यहाँ भी वाई है, यहाँ भी, तो एक वाई को भी हम बाहर ले सकते हैं और एक जेड को भी हम बाहर ले सकते हैं, क्योंकि अब यहाँ देखो एक्स स्क्वायर था तो यहाँ तो सिर्फ एक्स बचेगा क्योंकि एक बाहर आ गया, यहाँ वाई बाहर आ गया, यहाँ जेड बाहर आ गया, यहाँ से एक्स बाहर आ गया, वाई, एक वाई यहाँ बचेगा क्योंकि वाई स्क्वायर था, एक बाहर लिया, एक अंदर बच गया, प्लस एक्स हमने बाहर ले लिया, वाई हमने बाहर लिया, तो यहाँ क्या बचा, जेड बचा। ओके, अब ऐसे A x square plus B x y square plus C x y z. अब ए यहाँ बी, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी तो एक तो एक्स हम ले सकते हैं, यहाँ वाई है तो वाई भी हम ले सकते हैं। यहाँ हमारा क्या बचा, ए एक्स बचा, यहाँ हमारा बी, एक तो बी बचा, वाई हमने बाहर तो बी वाई, यहाँ सी और हमने क्या एक्स एंड वाई बाहर ले रखा तो क्या बचा, सी जेड बचा। ओके, तो ये हमारा आंसर हो गया। ओके।
मैंने नहीं कहा कुछ भी।